हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय सामाजिक ज्ञान के सप्ताह सोलह की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, रिक्त स्थान भरिए। बच्चों, यहाँ पर शब्द दिए गए हैं रिक्त स्थान भरने के लिए। गणतंत्र दिवस, संविधान, दो अक्टूबर, स्वतंत्र। फर्स्ट है छब्बीस जनवरी को के रूप में मनाया जाता है। किसके रूप में? गणतंत्र दिवस के। तो यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश हुआ था। क्या हुआ था? स्वतंत्र, it means आज़ाद हुआ था। गांधी जयंती को मनाई जाती है। कब मनाई जाती है? दो अक्टूबर को। भारत का छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था। क्या? संविधान। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, सही कथन के लिए सही और गलत कथन के लिए गलत का चिन्ह लगाइए। फर्स्ट है पंद्रह अगस्त को गांधी जयंती मनाते हैं, तो बच्चों गलत है। गांधी जयंती हम कब मनाते हैं? दो अक्टूबर को। नेक्स्ट है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का संविधान लागू हुआ था, तो बच्चों हाँ ये सही है। नेक्स्ट है गणतंत्र दिवस पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है, तो बच्चों गलत है, गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है होली तथा दिवाली भारत के प्रमुख राष्ट्रीय पर्व हैं, तो बच्चों गलत है, होली तथा दिवाली भारत के धार्मिक पर्व हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, राष्ट्रीय पर्व का क्या अर्थ है? भारत में कितने राष्ट्रीय पर्व मनाए जाते हैं, उनके नाम लिखिए। तो बच्चों आंसर है राष्ट्रीय पर्व उन्हें कहते हैं जिन्हें पूरा देश एक ही तरह से और सम्मानपूर्वक मनाता है। भारत में तीन राष्ट्रीय पर्व मनाए जाते हैं, गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस और गांधी जयंती। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में क्यों मनाया जाता है? तो बच्चों आंसर है छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ था। एक आज़ाद देश के लिए संविधान बहुत आवश्यक होता है। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, स्वतंत्रता दिवस कब और क्यों मनाया जाता है? तो बच्चों आंसर है स्वतंत्रता दिवस प्रत्येक वर्ष पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है क्योंकि सन उन्नीस सौ सैंतालीस में पंद्रह अगस्त के दिन हमारा देश स्वतंत्र यानी आज़ाद हुआ था। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रीय ध्वज का चित्र बनाकर रंग भरिए। तो बच्चों आप यहाँ पर राष्ट्रीय ध्वज का चित्र बनाएंगे और उसमें इसी तरीके से सुंदर से रंग भरेंगे। जीवन कौशल, पेड़ पौधों की देखभाल। क्वेश्चन है बच्चों, आप अपने घर के पौधों की देखभाल कैसे करते हैं? तो बच्चों आंसर है हम पौधों को सुबह शाम पानी लगाते हैं। अधिक धूप होने पर हम पौधों को छाया में उठा कर रखते हैं।
संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जिस व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। किसने कहा है? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। खाने पीने में है, अपने खाने में हरी सब्जियां शामिल करें, जैसे कि घिया, फली, टिंडे आदि। घिया बच्चों इसे कहते हैं लौकी। गतिविधि, अपने घर के पौधों में पानी देंगे सभी बच्चे। खेल में अपने परिवार के सदस्यों के साथ लूडो का खेल खेलेंगे। दैनिक दिनचर्या, यहाँ पर कुछ आदतें दी गई हैं, आप इन्हें अपनी दिनचर्या में शामिल करेंगे। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करेंगे, प्रतिदिन स्नान करेंगे, खूब पानी पिएंगे और संतुलित आहार लेंगे। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएंगे। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करेंगे। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.